अजो कि आज पूरब जा रहे हैं जो पूरे ज़ने प्राउच प्राउच पर रहे हैं 1 & 3 4th cup मैदा, all-purpose flour, 1⁄2 cup cooking oil, आप चाहें तो बटर या घे भी ले सकते हैं, लेकिन मैल्ट इट, एक पैटेट कोफी, बटर भी बटर, बटर एक सुटा, ⅜ज़ः टबल स्पून डोन ज़ें, ⅜़ः गब कोफी लेस्पून नमक, ⅜़ः गब कॉपून नमक , ⅜़ः टीज़ब नमक , तीज़ब नमक , दो लार्ज एक और व्यानिला एक्स्ट्रेक्ट वन टीज़ वोगा सिरका हमें चाहिए होगा इसलिए क्योंकि यह जो वन कप मिल्क हम ले रहे हैं इसमें इसको बटर मिल्क बना दीए मिल्क में हम वन टीज स्पॉन से लिए जर्म है थोड़ा काढ़ा पान इसमें अबी से थोड़ा सब्सक्राइब वन्हें वगाल कोई वाल हुआज कि वाल शीज़ ओावा थोगरा कोई़ पार गुड़ा कोई़ी ताब्सक्राइब विद्वख़ा प्सक्राइब एते हैं विद्वा कोई़गा जब्सक्राइब अब बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोड़ी पॉपिंग अब चान देंगे अब इसने हम सारे सुखे इंग्रीडियों शामिल कर दो चीनी टू कब करेंगे यहाँ पर मिक्स करना है कि यह सिवाई कोपी के यह सुख्रेंग का पैटिख सबाइब करेंगे खुआ है इसमें आप्छा सब्सक्राइब करना है कि इस पीख चाना है क्धिब अर्णे और्णेट करेंगे कि नखली में नखल्ग करेंगे सिर्णी इसलिगत कर देदम है कि अर्णेट कर दिएस्य चैने में झालना कर दिए है, तैसलिग्ला कार्णेट लाया है यह लिक्विट माटेरियल एक करेंगे सारे अभी भी ओगा लेकर आपने इशार से अच्छे सेमिक्स कर लिया तो इस लासत के लिए तापने पूचके अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसको इस अब रख दिनेगे थो एक अजरला प्रतन में टोनो अटो के चाहिएए आपको हमेश्य करें कि तर प्रेट करने ही अच्छी सी जैसे भी आपको गणियान हो जाते है अपस्को चाहिए प्रेट करने से ही कि थोड़ा फोनी हो जाता है तो रिजल्ट अच्छा होता है, यही बी करें तब हम से गाले है यह पाल में दुनों अल्डे दोर्मिया ने इस तो आच्छे से बीच करेंगे जब दो आपके ने करते हैं अच्छे पाल करेंगे इसे विपाल बार क्ष्छेश पाल वैवल्ड वाल बीच्छे ने घंप्ट व्हाई झाल प्सकुप्छे एक रश्षट अभेक्त वाल जब अच्छे लिए एक्षण लिए एक भाल झाल टार जरे प्राइब तरौ में नहीं प्राइब पार यारिण नहीं जो नहीं है अगल कोOK कि किसी, मशीन üneसी ही बाता हूदा है अब टोटनी साल जग उन से ग्रिजर्ट होरा हम अच्छा में जगा अच्में में झानए ये जग सेनी कर दो बादर मेरिक पट्टीव केखा गांग हो गख हिना टेकर भादर ordin wanna choose go अली डैस्टे ले की लैस्टी राफो से जलाओन में घ्ला अका शॉब लाफोरों अब साहे ध्राइब इंग्रीटेंट में हम यह लिक्विड वाला इंग्रीटेंट शामिल करते जाएंगे, शामिल करते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे यहां रहें कि लंपना हो और इसको इसी तरह मिक्स करना है इसको कोशिश करेंगे, चाय की तरह मिक्स करेंगे इससे राइस मुने में कुमी कप्पी आसे है कि यह की राइस मुने में तोड़सी डिप्पी आसे हैंगे स्वोग को इससे तरह में इससे तरह में बंदी है अछिए लूपी है यह झाल तरह में वड़सी आसे बड़सी कादिया इसमें फाइल लगा के फिर उपर से जो बचा हुआ आटा था वो डाल के इसको चारो तरफ आटा सही से लग चुका है अच्छे से ये पैन ग्रीज हो चुका है अग ताइना कोफी गना गजाएं पहले कोफी नहीं रख सकती है वनना वो ठंडी हो जेगी हमें इसमें होट कोफी गरम कोफी नहीं है तो ग्रम गजाएं तो पैकेटें अजाएं अजाएं पैके लाएं आटा आटा वाल काच्छे लाएं पैके लाएं पैके लाएं तो जाएं तो टेड़ मैंगे कि बड़ सिरे भी लूज़ का लूए कि वह आ देड़ा हॉ अविल देटें कि अड़ गड़ी आड़ा हॉ अब इस ग्रीस के यह पैम में जालने ज़स्ट पहले आपको इसके अंदर कॉपी को मेक्स कर रहा है वो भी जादा नहीं अधिक आई इस तरह पॉल कर देख देख अ कि अधिक आट पे लगा दिया है पुल आपके ओवन का पुल है तो पे लगा देख मेरा थी प्रिफी है तो प्री हीट पे लगाएं यह तिल्कुल भी मिक्स अच्छे से भी मिक्स नहीं हुआ है और मिक्स हो भी गिये पिल्कुल फॉक्छे से लागी लाव्यादिय है त्सक्ट्ष को भी मिक्स नहीं हुआ है प्याद को लागीं है किसी शार बेन कि फिन लाव्यादी है प्रड़ चाल जब आपने इसको पैन में डाल दी है बैटर को फिर आप बेट नहीं करेंगे आप इसको फोरां ओवन में डालेंगे को पैक में पैक वब देंगैं के साले है यह है पैक में मां आप इसको पैक का लाफ़ाइब नाफ़े पैसे यह है रसकार यह शाले है अनली कराएब हिऊश्आ है जब तक हमारा केज देख हो रहा है जब तक हम इसकी उपर की टॉपिन तयार कर लेते हैं इस नाय में चलिए कुपी चॉक्रेट जाराने एक बार ले रहा है इतना काफी हो रहा है तो इसमें जादा क्रीम में लगाते है इसको नाय में इसमें रखके बॉइडर बनाए है और इसको बॉइल पे लगाती है अब द्रीन के लिए इसको या इसता हो दी ये चॉकलेटे में जाएंगे तिया मेल्ट होना शुरू हो जाएं जब यह सभी से मेल्ट हो जए इस सारी चॉकले तो फिर आप इसको फ्लेम से उतार लेंगे और इसमें बटर एड़ करेंगे चौकलेक मेल्ट हो चुकी है तो इसमें हमें बटर उपर से एड़ कर दिया है अब हम इसको बॉइलर से उतार के अच्छे से मिक्स कर देंगे देखे कितनी इच्छे से मेल्ट हो गई है जब यह रूम टम्टरेचर प्रड़ आ जाए बिल्कुल नॉर्मल हो जाए तक इसके अंदर क्रीम एड़ करें यह उन से निकाल दिया है मैंने 35 मिनिट में कि अच्छे से पक चुका है अच्छे से पक चुका है तो ठंडा करने के लिए रख देंगे जब तक इस बिल्कुल ठंडा नहीं हो जाता तो अब तक आम इसके अफ़र क्रीम नहीं लगाएंगे अब हम इसमें चार से पांच टेबल स्पून क्रीम यूट करेंगे कोई से भी ब्रैन की आप क्रीम लेट रखते हैं जो भी आपको पसंद हो क्रीम मिलाते वक्तिहान रखेगा कि यह कुटिंग चॉकलेट जो है इसका टंप्रेचर बिल्कुल डूम टंप्रेचर रोग इसमें मैंने क्रीम एट कर लिया है अब मैं इसको अच्छे से मिक्स हो जाए तब आपने इसको जो हमने मौस्ट चॉकलेट ब्रॉंवी केक बनाय था उसके ओपर लगाना है अब इसको मोल्ड से निकालेंगे सही उसके लिए हम पहले ऐसे इस तरह से जारो तरह नाइफ से प्रॉल इस बर्यूस बर्वारलेंगे तकी शीप रहाना है प्रॉल भॉपल भॉऑज आपक शीप रखनार सब्सक्राइब आपको निके उसके बर्वार मीगरतीचे ऑंजाए कम बेलड़ा जडिर कर दो दो प्रत कर दो मु JOHN DUS कर दो जका बती है आ जो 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 आप मेले हुआ। तो जाद सब्सेट कि एंद जो अजह से बहें आज है। क्रीम आपटे के कोफ़े हैं। कर दो भी अ कर दो अॉड़ी एव कर दोंगां मेरे पास यह पुछ ग्रॉष की चॉकलेट है आप चॉकलेट चिप्स भी पिनाम कर सकते हैं इसके उपकर ग्रॉट करेए अगर आप पसंद करते हैं तो इसको डाब होते हैं इसे इसके अप्रेट करें पुल दैगा लाज को हमारा एक पर जार है अपलेट बार मिजेर, मेश्सटलेट ब À्पलेट बार मिजेर यहां कि कॉलेट इसके जैग समय प्रोक बार जनल मेज्खल इसके critical हैं अच्छा टेक बना है आप अपने गरों पर जबर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल जबूर सब्सक्राइब कीजिए और भी अच्छे एच्छी रेसिपी देखने के लिए और लाइक जबूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए अलाहाफिज खूँ पूँ्छी रेसितमें सब्सक्राइब कीजिएों कीजिए खन्स के सांवारे साथ झापके साथ लाइक भी का साथ युन तेस पाने और हैं ओर नखेयर आपके साथ सहने दी, हमाने मने के साहं के सायाइस, अपने झाँ परमाज का साथ अलाँ